असलाम लेकुम फ्रेंड्स स्रीज मिट्रोलोजी के साथ पार्ट नमबर 14 और मैं दानिया लारिफ एक दफा फिर आपके सामने हाजर हूँ और फाइनली वह वक्त आ गया है जब हमने तक्रीबन अपने लेक्ट्र जो है वह कंप्लीट की है और आप आज से दो से तीन दिन बाद जो है इंशालला हमारा टेस्ट है उमीद करते हैं कि सबका टेस्ट अच्छा जाएगा उन तमाम लेक्ट्र जो हमने रिकॉर्ड करवाए मैं उनको बेस पर मैंने 50 important MCQs यहां पर कंपाइल की है जो मैं आपको रिजन के साथ उनको सॉल्फ करना सिखाऊंगा तो सुदेंट्स नमबर फरस्ट इस the most abundant gas in the atmosphere by volume इस डेश अबंदेंट का मतलब होता है जरूरी हमारे atmosphere में सबसे जादा जरूरी gas कौन सी है by volume और नेक्स thing is that this gas comprises 78% of the earth atmosphere by volume इसमें हिंट दी गई है कि हमारे earth का atmosphere by volume इसमें 78% जो है जो भी gas यहां पर आनी है उसमें 78% वो मौझूद होती है तो इसके लिए मैं आपके सामने एक डाइग्राम रखे और डाइग्राम में क्या शो हो रहा है कि तकरीबन 78% जो है वो nitrogen gas होती है हमारे प वो 0.96% होती है तो इसका सही answer जो है वो obviously क्या है nitrogen है because 78% gas जो है वो कौन सी gas मौझूद है यहां पर nitrogen gas मौझूद है next MCQ है students हमारे सामने के the definition of a variable gas is a gas that varies significantly from time to time and place to place यह कह रहे है के variable gas एक ऐसी gas होती है जो time to time और place to place change होती रहे इसके अंदर तबदील ही आती रहे तो बताइए के most significant variable gas by volume in the planetary boundary planets के इस गेर्थ जो है सबसे important variable gas कौन सी पाई जाती है atmosphere में तो students ozone जो है वो एक लियर में पाई जाती है stratosphere के अंदर oxygen variable नहीं है इसके अंदर कोई change नहीं आता मतलब जितनी percent मौझूद है उतनी percent है atmosphere में 21 percent मौझूद है 21 percent रहेगी carbon dioxide 0.04 percent मौझूद है 0.04 percent रहेगी अब जो रह गया वो क्या रह गया water vapor जो के humidity की waste पर change होता रहता है कभी ज्यादा और कभी कम तो इसलिए इसका सही answer क्या है water vapor water vapor एक ऐसी gas है आभी बखारात है ऐसी gas है जो variable है और time to time और place to place हमें change होती हुई मिलेगी third mcqa हमारे पास an iso bar is a line of constant dash iso bar एक line है किस चीज की किस constant चीज की line होती है तो आपको बताता चलूँ के जो mapping होती है prediction के लिए उसमें ये जो lines होती है ये वो lines होती है जो equal pressure को join करती हुई जा रहे होती है 996 MB, 996 MB, 996 MB, 1000 MB, 1000 MB, 1000 MB तो ये जो lines होती है इनको हम iso bar कहते है और ये जो है ये pressures है तो an iso bar is a line of constant pressure यहाँ पर जो answer आएगा वो क्या आएगा an iso bar is a line of constant pressure अब इस mcqa हमें बताना है कि which of the following best explains how pressure decrease with the height in earth's atmosphere अब के पास 4 statements है आपसे ये कहा जा रहा है कि earth का जो atmosphere है इसमें जितनी height पे हम जाते रहेंगे वैसे वैसे pressure decrease होगा लेकिन किस तना decrease होगा decrease किस तना से होगा इसमें लिखा हुआ है कि पहला point यह है कि जो इसकी decrement होगी वो constant rate पर होगी मतलब एक जैसा decrement चलता रहेगा यानि कि 2, 2, 2, 2, 2, 2 meter इससे change होता रहेगा दूसरा क्या है it decrease quickly at first then more gradually कहरें कि पहले बहुत तीजी के साथ decrease होगा ठीक है it decrease quickly at first then more gradually फिर इसके बाद gradually decrease होता होगा जाएगा उसके बाद c क्या है हमारे पास it decrease at the rate of 9.8 milli bars per kilometer इसमे एक specific value देती कि इतनी milli bars per kilometer decrease होता हो जाएगा और number D जो दिया है it decrease in the troposphere, troposphere में decrease हो जाएगा stratosphere में फिर increase हो जाएगा then top of the atmosphere में जाके फिर decrease हो जाएगा जनी के increase decrease decrease increase इससाना चलता रहेगा तो अगर मैं आपको एक diagram दिखाऊ हो तो इसमें आपको नजर आ रहा है के पहले ये quickly decrease होगा quickly decrease होगा इस तरह से इसके अंदर exponentially decrement आ रहे है यहां से start किया आपने zero से और यह फॉरन 30 के साथ decrement होगा decrement होगा इसके बाद पिर यहां से इसके अंदर gradually decrement आ रहे है तो इसमें gradually decrement का मतलब यह exponential decrease है यह जो curve बन रहा है यह exponential का बन रहा है यह जो हमारे पास B point है यहां पर it decreases quickly at first then more gradually exponential decrease यह हमारा सही answer है next जो हमारे पास MCQ है उसमें यह पूछा जा रहा है के the seasons of spring summer winter and fall are a direct result of which phenomena जो seasons बनते हैं हमारे earth पर spring आता है summer आता है winter आता है और fall आता है यह किस चीज की किस चीज का result है कौन से phenomena का result है तो सबसे पहले आपसे का जा रहा है के सूरज की रोशनी का output है और the earth's proximity to the sun shifting of ocean currents, ocean के अंदर change आता है the 23.5 degree tilt of the earth from vertical earth जो है वो straight नहीं है बलके 23.5 degree पर tilt है और last is the jet stream तो इस के लिए मैं आपको डिखाता हूँ आप यह देख रहा है यह त्रिल्ड की वज़ा से क्यूंके यह सूरज straight है earth इसके सामने बिल्कुल straight नहीं है बलके 23 degree tilt है यह north है और south है देख रहा है यह इस में slope आ रहा है इस slope की वज़ा से यहां पर इस वक्त winter होता है नौर्थ पर नौर्थ पर यहां spring होता है इस point पर नौर्थ पर यहां summer होता है और इस point पर यहां पर नौर्थ पर autumn होता है तो actually tilt की वज़ा से यह तमाम हमारे जो seasons होते हैं यह बनते हैं तो इसमें जो सीव option है 23.5 degree tilt of the earth from vertical यह सही option है next time से क्यों यह है कि कौन सी चीज इस चीज को refer करती है कि transportation जो air हो horizontal हो रही है यानि कि हवा इस तरह से horizontal चल रही है और इसमें से कौन सा अलफाज जो है वो हवा का vertical transportation को जाहर करता है तो इसके लिए मैंने आपके पास एक diagram रखी है वो क्या है कि horizontal हमेशा एडवेक्शन को कहते हैं और vertical हमेशा convection को बोलते हैं तो आप याद रखिएगा horizontal transportation जब होती है तो वो एडवेक्शन होती है अभी warm और cold की बात नहीं होरी अभी simple यह हो रहा है कि अगर horizontal form है तो इसको हम एडवेक्शन कहेंगे और अगर vertical form है तो हम उसको convection कहेंगे तो इसका इन में से इन चार options में से सबसे ज़्यादा highest albedo किसका है तो there's more reflective solar radiation albedo कहीं होती है कि किसी भी चीज़ पर अगर solar radiation पढ़ लाई है तो radiation पढ़ने के बाद वो कितनी ज़्यादा reflected rays को वापस reflect करेगी वापस अपने पास से reflect कर देगी तो जो सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा highest albedo होता है जो सबसे कम reflect करेगा उसका सबसे कम albedo होगा तो आपके सामने एक चार्ट है जिसमें सबसे highest albedo जो है वो fresh snow का होता है उसके नीचे thick water clouds का होता है उससे नीचे thin ice clouds का होता है फिर ice का फिर sand का फिर grassy field का फिर dry power plot field का फिर water का और फिर hardwood forest का तो सबसे ज़्यादा highest albedo जो है वो किसका है fresh snow का that's why यहाँ पर जो सही option है highest albedo के लिए वो क्या है fresh snow यानि के option number A next जो हमारे पास mcqs में आपसे इसमें पुछा जा रहा है कि बताए इन में से कौन सी ऐसा लवज है ऐसी चीज है जो climate के control के तौर पर काम नहीं करता है यानि कि जिसकी वज़ा से climate को हम नहीं जताते मतलब जो इन में से कोई चारो में से कोई ऐसा अलफाज है जिसका climate से को अब्रिवेशन होती है लोवर लोवर फॉर एल से लेटिट्यूट ओ से ओशन करंट्स डव्यू से विन एंड एयर मासिस ई से एलिवेशन और आर से रिलीफ तो इन पांचों के इलावा यहां पर जो भी वर्ड है वह एक्चुली climate का हिस्सा नहीं होता तो अब्यसली यहां जो के डेली वेशन है जो के नॉट आप प्राइमरी कंट्रोल ऑफ क्लाइमेट यहां पर डेली वेशन आंसर सही क्रेक्ट लगेगा next mcqa हमारे पास water has a dash heat capacity water के पास कौन कैसी heat capacity है low या high heat capacity का मतलब क्या है एक ऐसा this means a large amount of energy is needed to raise the temperature of water related to other substance अच्छा सबसे पहले मैं आपको बताओ के heat capacity क्या होती है heat capacity और thermal capacity heat capacity भी कह सकते है या thermal capacity भी कह सकते है यह physical property है किसी भी matter की और इसको कैसे define करते है कि कितना amount of heat जो है उसको supply करना पड़ेगा उसके अंदर temperature को change करने के लिए कितना amount of heat हमें supply करना पड़ेगा कि उसका temperature change हो जाए तो water का temperature change करने के लिए हमें ज्यादा जो है वो heat के ज्यादा heat देनी पड़ती है पढ़ें पड़ती है ताकि का टेंपरेच्शर बर सब्सक्राइज करे तो जिसको जादा एनर्जी देनी पाँगी उसके जादा होगी और जिसको कम एनर्जी देने पर जल्दी से वह टेंपरेचर बढ़ जाएगा उसकी कम होगी तो वाटर के आगे दो रिखा हुआ कि भाई ज्यादा होती है अगर फेरन्हाइट में एक डिगरी चेंज होगा तो error by celsius scale अक्राइव square उसक्राइवे स्केल इनके बारे में शर्मप्राइवित याद नहीं है अगर आपको याद नहीं तो आप उसको Kevin नेयों तो जब हम इन 180 को 100 से डिवाइट करेंगे तो हमार पर रेशियो आता है 1.8 तो यहां पर 1.8 जो है वो सही आंसर है Okay next is which of the following fronts generally has the smallest slope and is associated with the light to moderate and wide speed precipitation अच्छा जब फ्रेंट की बात आएगी ना तो आपने यहां पर सिर्फ यही देख लेना है I think part number 13 या part number 12 है series का वो आप देखें तो आपको समझ में आएगा है कि smallest slope किस तरह से होते है और fronts क्या चीज़ होते है तो obviously बात है कि cold front और warm front के दोनों के दर्मियाना कर देख जाए तो smallest slope जो है वो warm front का होता है तो obviously यहां पर जो सही option लगेगा वो warm front लगेगा अगर आपसे कहा जाता है कि बताए हाइस लोप दोनों में से किसका है तो आप warm नहीं बलके cold front लगाते है next आप से MCQ पुछा किया है कि geostrophic wind जो होती है एक खास किसम का नाम है geostrophic wind is a balance of the pressure gradient force and the dash force यह actually balance है किसके दर्मयान pressure gradient force के दर्मयान और एक खास किसम की force के दर्मयान तो याद रखिए के pressure gradient force और Coriolis force इन दोनों के दर्मयान Coriolis force और pressure gradient force के दर्मयान जो balance बनता ए तो ऐसी winds को हम क्या कहते है geostrophic wind कहते है Coriolis force आपको पता है और आपना path इस तरह से change करती है लेकिन जो pressure gradient force होती है उसको दकेल देती है that's why ये wind जो है ऐसे जाने के बताँ ऐसे सीधी स्ट्रेट हो जाती है और ऐसी हमाँ को हम क्या कहते हैं geostrophic wind कहते हैं और ये आप मुमन 504 MB pressure पर pressure के atmosphere में पाई जाती है कि अगर आप earth को उपर north pole की तरफ से देख रहे हैं और earth rotates हो रही है तो बताइए किस तरह से रुटेट होगी clockwise या counter clockwise और इसमें आपको जो है एक clue दिया गया है कि जो sunrise होता है वह east से होता है और sets जो होता है वह west पर होता है यह सूरज जो निकलता है वह east से निकलता है नदर आएगा कि earth actually इस तरह से इधर घूम रही है तो यह clockwise के उलट घूम रही है घड़ी कैसे घूमती है इस तरह से जब कि यह कैसे घूम रही है इस तरह से जब आप टॉप पे से देखेंगे तो यह counter clockwise है तो that's why counter clockwise सही answer है अगर इस जगा Nord की जगा Sout लिखा होता तो आप counter clockwise की जगा clockwise लिखते ।ो जब आर्थ को आप North Pole की तरफ से देखते है तो आपको counter clockwise गूमती हुई नदर आएगी और जब अर्थ को आप South की तरह से देखेंगे तो आपको clockwise घुमती हुई नजर आएगी मैंने रियादानी के लिए यहाँ पर एक compass बनाती है जिसमें आपको पता है North उपर South यहाँ East राइट पे और West लेफ पे होता है आपने ये बात हमेशा याद रखनी है ठीक है नेक्स एमसी के हमारे पास यह के विच अफ़ दा फॉल्लएंग इस नॉट कंड्यूसिफ टू लेक इफक्ट इसमें से कौन सी चीज ऐसी है जो लेक इफक्ट इसमें सही नहीं है तो लेक इफक्ट इसमें क्या होता है मैं आपको बताओं के ऐसे एरियाद जिनके साथ काफी और काफी जादा बड़ी लेक्स मोजूद हूँ! वहां से जब ठंडी हवा की वज़ा से जब यह गरम हवा को यह से उपर उठातादि ने对 Totally Fund центр on tuj यह ऐसी स्नौ फॉलिंग और ज़ो इस लेक की वज़ाती है। बहुत असम अलफास में बता jätteमें कैसे थे लेक इफेक्ट स्नोव में जो है वह क्या है कॉंटिनेंटल पोलर मतलब थंडी हवाय तो यह तो यहां पर मौजूद है थीक है औरोग्राफिक लिफ्टिंग फिरिक्ष्चनल कंवर्जंस वो भी यहां पर जो है वह क्या है मौजूद है Strong vertical directional and speed share with positive Vertical directional, vertical का मतलब इस तरह से Lumbi directional, उपर की तरफ हवाएं जारी है इसमे ऐसा कुछ नहीं है बलके दूर से horizontal direction है, तो that's why यह जो vertical वाला है यह not में आएगा that's why strong vertical यहां पर सही answer है अगर आपको ज्यादा problem हो तो थोड़ा सा आपने Google पे what is lake effect snow, इस lake effect snow के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना है तो आपको इसके बारे में अंदाजा हो जाएगा next MCQ हमारे पास यह है के this is the type of fog that forms on nights nights में ऐसी fog जो nights में बनती है मैंने आपके सामने यहां पर 6 types of fog की एक diagram बनाई है इसमें आपको नजर आ रहा है कि night में होने वाली radiation fog है obviously यहां पर radiation fog जो है सही answer होगा लेकिन थोड़ा सा वरिबली से बताता जाओ एडवेक्शन का मतलब horizontal होता है that's why ऐसे horizontal warm air की वाज़ा से जो fog बनती है उसको हम एडवेक्शन fog बोलते है आर्किटिक्स सीक पर smoke जो बनता है किसकी वज़ा से warm water की warm water होता है जब कर्मी होती है तो उसकी वज़ा से smoke बनता है उस fog को हम कहते है steam fog अब slow fog कैसे बनता है अपने शुरू में adiabatic process पड़ा था convection चीज पड़ी थी तो उस मामलात में जो भी fog बनता है उसको हम कहते है अब slow fog क्योंके इसमेh slope बन रहा है frontal fog जो है वह rain reduced fog induced fog evaporating cooling होती है और ice fog जो है वह बहुत थंडी हवा जब हो और वहां से कोई jet engine बगरा गुज़रे तो उसकी वज़ा से moisture create होता है उसको आम ice fog कहते हैं इस mcq में जो है night की बात हो रही है तो आपने बगार बगार कुछ सोचे समझें simple radiation fog के बारे में लिख देना है अगर आपको यह चाहत हो के आपको यह पता करना है कि fog क्या चीज होती है तो इस पर मैंने एक lecture बनाय हुआ हुआ है the important terms उसको आप जाके देखिए तो fog के बारे में मैंने वहां पर अच्छे तरीके से define किया हुआ है next mcq यह है कि इसमें से बताईए कौन सा रीजन है which of the following reason explains why the stratosphere is absolutely stable इन चारों में से वह कौन सा रीजन है जिसकी वज़से stratosphere जो है air pressure is too low, air pressure जो हो काफी low होता है तीसरी वज़ा यह लिखी है the absorption of radiant energy by ozone ozone की वज़ा से radiant energy जो है वह absorb हो जाती है और last बज़ा जो है the wind speed is strong, too strong wind की speed होती है वह काफी जादा strong होती है जो 3rd point is the absorption of radiant energy by ozone यह correct answer है यही वज़ा है absorption of radiant energy by ozone यह वाइद बज़ा है जिसकी वज़ा से stratosphere जो है वह stable रहती है absolutely बिल्कुल stable रहती है next है these clouds have some vertical development and are located in the upper levels of the atmosphere upper level की बात हो रही है तो अब हाद दखेगा 0 का मतलब होता है high तो इन चारों में से जिसका साथ 0 लगा हुआ है वही इसका सही answer होगा तो 0 cumulus जो है वह सही answer है बागी तमाम चीज़ है अगर आप छोड़ भीने तो कोई issue नहीं है लेकिन simple यह लिखाव है these clouds have some vertical development and are located in the upper levels vertical development होती है और upper level में पाय जाते है अपर के लिए 0 यानि कि high use होगा तो 0 cumulus जो है वह इसका सही answer है next आपके पास how can विर्जा cause the atmosphere to become increasingly unstable ऐसी कौन सी वज़ा है कि विर्जा जो है atmosphere को unstable बनाता है विर्जा क्या चीज़ होती है यह देखने सबसे पहले तो हम कहते है विर्जा का phenomena विर्जा क्या करता है कि mid latitude mid levels के जो atmosphere होते हैं इनको यह क्या करते हैं इनको कूल कर देते हैं ठंडा कर देते हैं जिसकी वज़ासे हमारा जो atmosphere होता है वो increasingly unstable हो जाता है stable नहीं रहता next mc के मारे पास यह कि ऐसे कोई 2 weather for disaster जिसकी वारे में बताना है जिसकी वज़ासे जिन्देगियों का नुकसान सबसे ज्यादा हुआ है तो इसका सही आंसर जो है floods and lightning एक तो सिलाब की वज़ासे बहुता जानी नुकसान होता है और दूसरा यह के जो बिजली गिनने की वज़ासे जानी नुकसान होता है hurricanes, tornadoes या फिर खुशक साली जिसे कहत साली भी कहते है यह ऐसी चीजें जिनका हमें पहले से मालूम हो जाता है और हम safety precautions अपना लेते हैं लेकिन lightning जो है वो अचानक गिरती है और सिलाब जो है यह काफी अचानक से आता है that's why इसमें हमें problem होती है और इसमें जादा तर जानों का नुकसान होता है तो ऐसे दो disaster जिनमें जादो का नुकसान जादा होता है floods और lightning next आपको जो है वो tropical strong force wind के बारे में कहा जा रहा है कि tropical strong force होती है minimum कितनी होती है hurricane जो है उसकी minimum force कितनी होती है tropical cyclones होते है उनकी कम असकम 39 miles per hour होती है और hurricanes होते है 74 miles per hour होती है तो यहां पर 39 or 74 जो है यहां लिखा हुआ है that's why sea point जो है वो बिलकुल सही point है अगर आपको hurricane tropical storms के बारे में पढ़ना हो तो आप मेरे lectures में पढ़ सकते है जिसमें मैंने cyclone को अची तरह से define किया हुआ है next is in most clouds to ground lightning strikes the ground tends to be dash charge जब ground पर lightning होती है यानि के बिजली जब ground पर गिरती है तो ground पर बिजली गिरने की वज़ा क्या होती है ground कि charge के साथ charge होता है positive के साथ के negative के साथ तो आपने याद रखना current जो बिजली होती है उसके अंदर electrons होते है यानि के बहुत जादा negative charges होते है तो negative charge positive charge की तरफ अप्रोच करते हैं उनको attract करते है ground के ओपर positive charge होना लाजमी है जब positive charge होता है किसी जगह पर तो आसमान से जो negative charge जब भी बिजली ग्राउंड पर गिरती है तो जब भी बिजली ग्राउंड पर गिरेगी तो आप समझ जाए कि उस ग्राउंड पर बहुत जादा positive charge मौजूद है next जो हमारे पास मौजूद है mcqs में कहा है कि जो worlds के desert है उसमें सबसे जादा तर जो है कौन से रीजन में पाय जाते है north और south equator के north और south पर equator के या फिर tropic of capricorn और cancer के coast region में 60 degree north और 60 degree south पर या फिर east coast of most continent जादा तर बर्यादम के east coast पर मौजूद होते है इसके मैंने आपके डाइग्राम बनाईए आप अगर देखें तो यहाँ पर equator जो है वो उसके north और south की तरफ regions पर जादा मौजूद है equator जो है वो center वाली line को equator का जाता है equator के इर्दगेर जो है वो काफी जादा हमारे पास क्या मौजूद है desert मौजूद है यह yellow जो है यह सब desert है ठीक है ना थर सहारा desert ठीक है तो हम यहाँ पर लगाएंगे just north and south of the equator यह हमारा सही answer है next is sun is closest to the earth in dash this is known as dash and has a dash effect on season अचा जी आपने क्या बताना है आपने यह बताना है के sun वो कौन से season में जो है वो earth के closest होता है this is known हमें assume यह करना है कि हम northern hemisphere पे हैं यानि कि उपर की side रहते है northern hemisphere पे रहते हैं तो बताइए कौन से season में winter में northern hemisphere जो है वो सूरज से दूर है मुकाबला अगर मैं गर्मी के मुकाबले में summer winter को देखूं तो winter की distance जो है winter में north pole का distance जो है तिल्ट होने की वज़ा से यह वाली चीज करीब है और यह north जो है winter में दूर है जबके summer में उल्टा है south pole दूर है और north pole करीब है तो sun जो है वो closest होता है earth के cup summer में और इस point को हम perihelion कहते हैं या फिर aphelion कहते हैं तो याद रखिए कि left side पर जो हमेशा sun के होता है वो aphelion होता है हमारे पास यह आ गया और इसका earth के जो season होते है उस पर काफी effect होता है तो हमारा जो a point है summer aphelion और large यह सही answer है okay में थोड़ी सी confusion है मैंने recording करते वक्त शायद आपको perihelion की जगह जो है aphelion बोल दिया तो याद रखिए sun के left side पर जो है वो aphelion है और right side पर जो aphelion होता है तो इसमें summer aphelion और large यानि कि c option जो है वो correct होगा तो अगर किसी ने a को correct कर लिए तो इसको सही कर ले और मेरी advice है कि वो जाके aphelion क्या चीज होती है इसको जाकर थोड़ा google पर search कर ले तो इस mcq का जो सही answer है वो है number c next mcq हमारे पास है कि इन चारो में से ऐसा कौन सा process है जो diabetic process है adiabetic नहीं है adiabetic में कभी भी directly heat का conversion नहीं होती जबकि diabetic में direct heat देकर आप किसी की temperature को कम करते हो या ज्यादा करते हो radiational heating जो है radiational का मतलब सूरच की रोशनी से heat हो रही है उसकी वजह से जो temperature में change आता है उसको हम कहते है diabetic process तो इसका जो number c option है वो इसका सही answer है next mcq हमारे पास यह है कि बताईए कौन सी location पे hurricanes जो है वो जादा develop होते हैं to hurricanes पर मैंने अपने lecture upload किया है आपके सामने जाहर कर रहा हूं तो यहां पर लिखा हो है hurricanes जो है वो जादा Atlantic Ocean और Caribbean Sea के पास जो है वो बनते हैं तो यहां पर अगर हम देखें तो in warm tropical water 10 degree 25 degree north and south of equator along the equator over continental location बर्याजम पर कभी भी नहीं बनते समंदर पर बनते हैं यह तो यहां पर जाहर कर रहा है तो ट्रॉपिकल वाटर्स जो है वो एक वाइद option यहां पर ऐसा है जो समंदर Atlantic Ocean Caribbean Sea को जाहर कर रहा है तो यह जो है इस MCQ number का जो है वो सही आंसर है in warm tropical waters hurricane हमेशा water पर बनते है water जो Atlantic Ocean यह Caribbean Sea हो सकता है because यह north और south किसके equator की north और south पर मौझूद होते है next MCQ है हमारे पास कि बताइए अगर climate की characterized की गई है और उसको नाम दिया गया है A का तो इन पांचों में से वो कौन सा option होगा तो याद रखिए climate को पांच categories में define किया गया है A, B, C, D and E A का मतलब tropical, B का A का मतलब dry, C का मतलब temperate, D का मतलब continental और E का मतलब polar तो यहाँ पर A से मुराद है tropical तो obviously tropical forest climates and all hot season जो है वो यहाँ पर A सही answer है अगर यहाँ पर dry climate की बाई किती होती तो यहाँ पर A की जगह क्या होता? B होता अगर warm temperate climate की बात की गई होती तो यहाँ पर C होता अगर cold forest climates with saver winters तो यहाँ पर D होता और last हमारे पास है polar climate तो यहाँ पर E होता ठीके students Next MCQ हमारे पास climate is a function of बताए climate किन किन चीजों से मिलकर बनता है latitude, altitude, continental, ocean currents या फिर all of the above तो obviously सी बात है के latitude climate के लिए चाहिए, altitude climate के लिए चाहिए, ocean currents climate के लिए चाहिए, और continental यानि के land भी हमें climate के लिए चाहिए तो that's why all of the above इसका सही answer है Next MCQ हमारे पास the mid latitude winds in the northern and southern hemisphere flows generally from which direction? northern and southern hemisphere mid latitude की winds है तो वो किस direction में चलेंगी तो अब हमें सबसे पहले यह पता करना है के middle latitude क्या चीज़ होती है और northern southern hemisphere क्या होते है और वहाँ पे wind किस तना से चलती है तो इसके लिए हम बढ़ते हैं explanation की जाने explanation में मैं आपको यहाँ पर 2 diagram show करवाँगा जिसमेंसे आपने यह देखनी है सबसे पहले तो यह जो पूरा अर्थ है इसको हमने divide किया गया है तीन हिस्सों में equator center जो line है इसको हम कहते है tropical equator और यहां से 60 degree तक यह जो angle है इनको हम low latitudes कहते है low latitudes कहते हैं इसके बाद यहां से लेके 30 तक और 30 से लेके 60 तक उपर और 30 से लेके 60 तक नीचे south और north दोनों में यह जो region होता है इसको हम कहते है middle latitude और उसके बाद pole तक जो हमारे पास high altitudes कहलाते हैं दोनों region पर जबके यह जो lines है इनको हम कुछ ना कुछ कहते हैं यह जो line है इसको हम कहते है equatorial sub tropical यहां पर जो line आ जाते है sub extra tropical और यह sub polar और यह जगा polar होती है यह जगाए है line के साथ बिलकुल इनका नाम रखा गया है tropical और equator subtropical extra tropical sub polar polar tropical पहले subtropical फिर extra tropical फिर sub polar और फिर polar ठीक है अब आप यहां पर अगर देखे तो mid latitude cell मे southern hemisphere नीचे जो जगा है southern hemisphere उपर जो नौधर है आपको यह भी पता होना चाहिए north यहां होता है south नीचे होता है west इस तरफ होता है और east यहां पर होता है तो अगर आप southern hemisphere में देखें और mid latitude में देखें तो बिंड जो है वह इस्ट की तरफ चल रही है west रिलीस चल रही है west की तरफ से चल रही है west की तरफ से east की तरफ जा रही है west की तरफ से east की तरफ जा रही है यहां भी west की तरफ से east की तरफ जा रही है ठीक है ना किस तरफ से आ रही है west की तरफ से आ रही है east की तरफ यहां भी west की तरफ से आ रही है और यहां देखते हैं कि अब दुबारा क्या लिखा हुआ है कि बताईए कि मिड लटिट्टूट में जो विंड होती है Northern Southern Hemisphere दोनों में उनकी direction क्या होती है तो वो वेस्ट की तरफ से आती है Northern Hemisphere में और जो है दोनों सुरते हाल में जो है दोनों Hemisphere में West की तरफ से चलती है East की तरफ तो इसका जो B option है वो correct option होगा Next time से क्यों है हमारे पास कि मोनसोन का जो मतलब है Climateology की माइने में बताईए मोनसोन का मतलब क्या है तो मोनसोन का मतलब होता है साइकलोन और टाइफोन का बनना साइकलोन और टाइफोन पर आते हैं तो इस रीजन को हम कहते हैं के यहां पर मोनसोन अपलाए हो रहा है Next MC की हमारे पास यह है कि जब आप compare कर रहे हो moisture content को किसी दो जगा के दर्मियान तो बताइए क्या चीज आपने देखनी है आपको सानी के पता चल जाए कि यहां पर moisture इतना है और यहां पर moisture इतना है तो dew point जो है actually हमें moisture बताने के लिए काफी होता है तो सबसे best तरीके कारी है कि अगर आपने दो जगाओं के दर्मियान का moisture difference पता करना है तो आप महां दोनी जगाओं का dew point मालूम कर लें अब यह dew point क्या चीज होती है इसके बारे में मैंने बहुत अच्छी तरीके से जो है वह important terms वाले lecture में बताया हुआ है meteorology की series में ही तो आप चाहें तो dew point को अच्छी तना से study कर सकते हैं और revise कर सकते हैं next हमारे पास mcq है when there is a balance between the upward pressure gradient and the downward force of gravity the atmosphere is set to be in dash balance याद करें कि जब upward pressure gradient था और downward coriolis effect था तो दर्मियान वाली जो balance था उसको हम कहते थे geostrophic अब इस बार upward pressure gradient force है लेकिन downward क्या है gravity तो इस सुरत है हल में यह बन जाएगी hydrostatic balance ठीक है upward pressure gradient force है downward coriolis effect है तो geostrophic upward pressure gradient force है downward gravity है तो hydrostatic next mcq में आपसे कहा जा रहा है के ओना next art velocity display यह खास किसम का जो है एक radar है next art velocity display इसमे अगर air away जा रही है आपसे दूर जा रही है तो radar पे वो किस color की दिखेगी तो याद रखना है अगर air जो है वो radar से दूर जा रही है तो वो red color की show होगी और radar के करीब आ रही है तो वो blue color की show होगी तो यहां पर red जो है वो सही answer है next is as an object emit sound or light and moves towards you अगर कोई object है वो sound यहां पर light दोनों में से कोई भी चीज़ इमिट करे और आपकी तरफ बढ़ना शुरू कर दे तो जो sound की frequency होगी जो radiation की frequency होगी वो relative to you higher होगी or lower होगी than moving object इस चीज़ को अपलर एफेक्ट भी बोलते हैं तो याद रहे है कर कोई चीज किसी में से sound किसी भी object में से sound release हो रहा है और आपकी तरफ बढ़ लाईगी तो obviously जैसे जैसे आपकी तरफ आएगी तो इसकी frequency बढ़ती चली जाएगी तो यहां पर जो सह यह option आएगा वह क्या option आएगा higher नेक्स हमारे पास MCQs है cloud texture such as shadows and lumpiness are best scene on dash imagery तो बताएगे इन चारो में से वह कौन सी जो है वह imagery होगी वह कौन सी scene होगा जिसमें हम असानी के साथ cloud का texture देख सकते हैं तो obviously बात है कि visible अगर visible wavelength में अगर कोई चीज हमारे सामने आ रही होगी तो हम इसको देख पाएंगे वह निजबत infrared, ultraviolet, water paper के जिनकी मदद से हम इन चीजों को नहीं देख सकते हैं cloud texture को नहीं देख सकते तो यहां पर जो visible है वो सही आँसर है next time's excuse is we have to define parallax, parallax क्या चीज होती है तो parallax actually एक phenomena है बिल्कुल इस तरह से के एक उंगली आप अपने सामने रखें और आप उसको पहले अपनी right eye बंद करके left eye से देखें तो आपको उसकी location को चौन अदर आएगी और पिर left eye से बंद करके right eye से देखें तो आपको उसकी location को चौन अदर आएगी इस फिनामना को parallax कहते हैं तो यहां पर जो पॉइंट भी है के displacement of a cloud due to the viewing angle of the satellite sensor जो viewing angle होता है satellite sensor का उसकी वजा से apparent displacement उसकी जो है वो चीज हो जाती है इस चीज को parallax कहते हैं तो इसका जो बी जो है वो सही answer है अगर आपको parallax पर कोई confusion हो तो आप Google पर simple search कर सकते हैं तो आपको parallax phenomenon के बारे में पता चल जाएगा असान चीज है कि आप अपने उंगली अपने नाग के सामने रखें और पहले left eye close करके right eye से देखें और फिर right eye close करके left eye से देखें तो दोनों सुरते हाल में आपको क्या होगा उस उंगली की location उस finger की location चेंज होती भी नदर आएगी इस phenomena को parallax कहा जाता है next is which weather phenomena would be nearly impossible to observe without the aid of satellite imagery बताइए इन चारो में से कौन सा ऐसा phenomena है जो satellite की मदद के लिए बगार जिसको observe करना बड़ा मुश्किल है लास्ट पॉइंट है इसमें location of a deep ocean hurricane, deep ocean में जाना बड़ा असान बात नहीं है वहां पर वहां तक पहुंचना बड़ा मुश्किल है satellite की मदद के बगार वहां का जो weather है उसको observe करना काफी मुश्किल हो जाएगा वहां पर जो hurricane होते हैं वहां पहुंच डी पोशन में जाकर hurricane का सामना करके उनको observe करना जाता मुश्किल है बड़ा जिसके को satellite की मदद से observe किया जाए next is the smallest element on a satellite image is called and dash तो जो smallest element होता है किसी भी image का वो क्या होता है तो pixel जो है वो किसी भी image का सबसे smallest element होता है इसलिए हम कहते है कि हमारा जो let's suppose mobile camera है वो 10 megapixel है या 8 megapixel है and so on next is an dash surface such as rock does not allow light to penetrate एक ऐसी चीज जो light को penetrate करने ना दे अपने अंदर से गुजरने ना दे यानि कि translate ना और एक ऐसी चीज जो अपने अंदर से light को allow कर दे transparent होना बता है इन दोनों को क्या कहते है तो इसी चीज जो translate ना होने थे उसका हम कहते है opaque जिसे हम कहते है धुनला उड़्दू में और ऐसी चीज जो translate transmit होने थे उसका हम कहते है Transculent तो Translucent जो है और opaque जो है इसमें जो a point है जिसमें सबसे पहले does not allow तो opaque यहां आएगा और Translucent जो है वो यहां second में आएगा तो a option इस mcq का सही आंसर है next mcq इसमें से कौन सा temperature scale जो जो ratio temperature scale भी कहलाता है तो Fahrenheit scale, Celsius scale, Kelvin scale, Kelvin scale में जो ratio temperature scale हो Kelvin scale होता है next हमारे पास जो mcq मौजूद है उसमें कह रहे है के dew point जो है वो temperature से greater है तो बताएगे क्या होगा relative humidity 100% हो जाएगी या तो cloud बनना शुरू हो जाएगे या तो बारिश होना शुरू जाएगी या फिर ऐसा हो यह नहीं सकता तो obviously जी बात है के dew point कभी भी air temperature से जादा नहीं बढ़ सकता, air temperature के बराबर तो आ सकता है उस वक्त relative humidity 100% हो जाएगी लेकिन कभी भी dew point relative temperature से बढ़ नहीं सकता, that's why इसका सही answer है never and the next and the last one mcq is 100 mile per hour wind अगर की speed से wind चल रही है तो बताएगे knots में कितनी होगी तो इसके लिए आपने याद रखना है के one knot जो है वो meter per second में 0.51 के बराबर होता है और miles per hour में 1.15 के बराबर होता है तो अगर हमें पता करना है कि 100 miles per hour में कितने knots है तो आप 100 को divide करवा देंगे 1.15 से तो आपका answer 86.99 knots आ रहा है तो तकलिवान 87 knots के बराबर है इसलिए इसका सही answer D यानि 87 knots होगा इसलिए के साथ जो भी मैंने MSQS की compilation किये वो खत्म होती है उमीद करता हूँ कि मैंने आपको सही तरीके से समझाने की कोशिश की और आपको समझ भी आया होगा फिर भी इस हवाले से आपको कोई सवाल हो तो आप मुस्से जरूर पूछिए कामेंड में लेक्च आप मुस्से सवाल कर सकते हैं मैं कोशिश करूँगा कि जल से जल आपके क्यूरी को हल कर सकूँ अपनी दौाओं में जह हमेशे याद रखिए का आपको कामियाब करे आमीन सुमामीन